X, Y और Z profit share करते थे आपस में in the ratio 3:2:1। उनकी फर्म अपनी बुक्स क्लोज करती थी ऑन 31st March every year. इनमें से Y की डेथ हो गई ऑन 30 june 2023 और जिस दिन Y की डेथ हुई उस दिन पूरे फर्म की goodwill जो वैल्यू करी गई थी वो थी रुपीज 60,000। और जो Y का शेयर ऑफ profit है जो कि निकाला जाएगा on the basis of previous year's profit जो कि है रुपीज़ 1,50,000। ये जो Y का profit है वो उतने महीने का निकाला जाएगा जितने महीने उसने इस साल काम किया है। अब फर्म अगर अपना अकाउंट मार्च में क्लोज करती है और डेथ जो है वो जून में हो रही है 30 जून को, तो इसका मतलब ये हुआ कि Y ने 3 मंथ्स काम किया है इन दिस पर्टिकुलर ईयर। ठीक है बच्चों, तो Y का जो profit निकाला जाएगा वो 3 मंथ्स के हिसाब से निकाला जाएगा और लास्ट ईयर profit के बेसिस पे निकाला जाएगा और ये एस्टिमेटेड profit कहलाएगा क्योंकि फर्म एक्चुअल profit नहीं फाइंड आउट कर रही है इन 3 महीने का। उसके लिए आपको फाइनल अकाउंट्स बनाने पड़ेंगे 3 महीने के, ठीक है, profit and loss account, and then, uh, उसके बाद जाके पता चलेगा कि Y का profit एक्चुअल में कितना है। तो फर्म ये काम ना करके उसका profit एस्टिमेटेड बेसिस पे दे रही है और basis on the last year's profit. ठीक है बच्चों, और Y की हिस्से goodwill आपको निकालनी होगी क्योंकि goodwill तो पूरे फर्म की है। तो 60,000 अगर पूरे फर्म की goodwill है तो Y के हिस्से ही goodwill हो जाएगी 60,000 इंटू टू बाई सिक्स, जो कि आता है बच्चों 20,000। अब रही बात सेक्रीफाइसिंग रेशियो, गेनिंग रेशियो की ऑफ X एंड Z, तो आप देख सकते हैं बच्चों इनका रेशियो है 3:2:1 और Y की डेथ के बाद कोई नया रेशियो गिवन नहीं है, कोई फर्दर इन्फॉर्मेशन है ही नहीं अबाउट प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो। तो ऐसे में X और Z का नया ratio as well as gaining ratio दोनों ही हो जाएंगे 3:1। ठीक है बच्चों, आइए अब बना लेते हैं journal entries related to Y share of goodwill as well as Y share of profit. तो बच्चों Y share of goodwill के लिए X के कैपिटल अकाउंट को, Z के कैपिटल अकाउंट को आपको डेबिट करना है और Y के कैपिटल अकाउंट को आपको क्रेडिट करना है।
Y में आएगा 20,000, इसको हम X और Z से ले लेंगे in their gaining ratio which is 3:1। तो 15,000 हम X से लेंगे, 5,000 हम Z से लेंगे और Y को कर देंगे क्रेडिट विद रुपीज़ 20,000। क्लियर बच्चों? Y के शेयर ऑफ प्रॉफिट के लिए एंट्री बनेगी profit and loss suspense account debit. ठीक है बच्चों, जब भी हम प्रॉफिट पार्टनर को अंदाजे से देंगे तो हम ये प्रॉफिट उसको profit and loss suspense account के थ्रू देंगे। तो P and L suspense account debit हो जाएगा और Y का कैपिटल अकाउंट क्रेडिट हो जाएगा। अब Y का प्रॉफिट है कितना, समझिए बच्चों इसको। पिछले साल का प्रॉफिट था 1,50,000, वो पूरे साल का था, लेकिन Y ने इस साल केवल 3 मंथ्स काम किया है, तो इंटू थ्री बाई ट्वेल्व कर दीजिए, इंटू Y का शेयर जो कि टू बाई सिक्स है। ठीक है बच्चों, इसे सॉल्व करेंगे तो थ्री इंटू टू सिक्स और सिक्स से सिक्स कट गया। 1,50,000 को 12 से डिवाइड कर दीजिए। ठीक है बच्चों, तो ये आ जाएगा आपका 150 अपॉन ट्वेल्व होता है बच्चों, ट्वेल्व ट्वेल्व जा होता है 144 और बचा 6,000, तो बचा ट्वेल्व फाइव ज़ा, तो ये सेवेंटी, अ, 12,500 आ जाएगा बच्चों। अब 1,50,000 को 12 से डिवाइड करेंगे, the answer will be 12,500। ये आ गया बच्चों Y के हिस्से का प्रॉफिट। ठीक है बच्चों, यहाँ पर गेनिंग रेशियो थ्री इज टू वन आया था X और Z का, बिकॉज, uh, ओल्ड रेशियो था X Y Z का थ्री टू वन और Y की डेथ हो गई थी और फर्दर कोई इन्फॉर्मेशन नहीं थी, तो ऐसे में बचे हुए पार्टनर्स का जो रेशियो होता है आपस का, वही उनका नया रेशियो एज वेल एज उनका गेनिंग रेशियो बन जाता है। ठीक है बच्चों, आ, वैसे एक क्वेश्चन है, question number 6 of, uh, chapter death of a partner from the book T S Grewal. Edition जो मेरे पास बुक का है बच्चों वो है 2023। P, R और S प्रॉफिट शेयर किया करते थे आपस में in the ratio four is to three is to one. It is provided in the partnership deed that on the death of any partner his share of goodwill is to be valued at one half. याद रखिए बच्चों, वन हाफ का मतलब आधा होता है, वन एंड हाफ यानी डेढ़ नहीं होता है। ठीक है, one half means half of the net profit credited to his account during the last 4 completed years. यानी कि अगर किसी पार्टनर की डेथ हो जाती है तो उसको जो goodwill दी जाएगी या उसके जो हिस्से goodwill निकाली जाएगी उसकी वैल्यूएशन इस तरह से की जाएगी कि पिछले 4 साल में उसको जो भी प्रॉफिट दिया गया है उसका वन हाफ उसकी goodwill हो जाएगी। पिछले 4 साल के प्रॉफिट में उस डिसीज पार्टनर का जितना भी हिस्सा है इंटू वन बाय टू कर दीजिए, उसके हिस्से की goodwill आ जाएगी। ठीक है बच्चों, इनमें से आर की डेथ हो गई, 1st April 2023 को। और पिछले चार साल के जो प्रॉफिट्स हैं वो कुछ इस तरह से हैं। 1920 का है एक लाख बीस हज़ार, one lakh twenty thousand. Twenty twenty one का है रुपीज़ एट्टी थाउजेंड, ट्वेंटी वन ट्वेंटी टू का है रुपीज़ फोर्टी थाउजेंड एंड ट्वेंटी टू ट्वेंटी थ्री का है रुपीज़ एट्टी थाउजेंड। ठीक है बच्चों, ये है पिछले चार साल के प्रॉफिट्स जिनके बेसिस पे हमें आर के हिस्से goodwill निकालनी है। तो सबसे पहला काम तो यही करते हैं बच्चों हम कि इन चारों साल के प्रॉफिट को ऐड कर लेते हैं। ठीक है, और अपॉन फोर मत करिएगा बच्चों, क्योंकि ये कहीं नहीं कहा गया कि चार साल का एवरेज है। ये जरूर कहा है, कहा गया है कि पिछले चार साल में डिसीज पार्टनर को जितना प्रॉफिट दिया गया है उसका वन हाफ। तो चारों साल की प्रॉफिट जोड़िए, आर के हिस्से से मल्टीप्लाई करिए जो कि थ्री बाई एट है, और इंटू वन बाई टू कर दीजिए, आर के हिस्से की goodwill आ जाएगी। ठीक है बच्चों, आइए इसको अब देख भी लेते हैं। R's goodwill is equal to rupees one lakh twenty thousand, rupees eighty thousand, rupees forty thousand and rupees eighty thousand. चारों साल के प्रॉफिट को जोड़ लिया into his share into half. ठीक है बच्चों, इस तरह से आर के हिस्से की goodwill निकल आएगी। 120 plus eighty two lakh, two lakh plus forty two forty plus eighty three lakh twenty thousand. तो three lakh twenty thousand into three by eight into one by two. ठीक है बच्चों, एट इंटू फोर थर्टी टू, ये हो गया फोर्टी थाउजेंड, अपॉन टू करेंगे ट्वेंटी थाउजेंड, इंटू थ्री करेंगे तो आएगा सिक्सटी थाउजेंड। तो आर के हिस्से की goodwill आ गई बच्चों रुपीज सिक्सटी थाउजेंड। अब इनका ओल्ड रेशियो था four is to three is to one P R S का, आर की डेथ हो गई तो जो बचा वो रेशियो है फोर इज टू वन। वही पी और एस का नया रेशियो है और वही पी और एस का गेनिंग रेशियो भी है बच्चों, ध्यान रखिएगा। अब इसकी एंट्री देख लीजिए goodwill की। पी और एस ये दोनों डेबिट हो जाएंगे इनके कैपिटल अकाउंट फोर इज टू वन के रेशियो में, और आर का कैपिटल अकाउंट क्रेडिट कर दिया जाएगा। तो P's capital account debit, S capital account debit to R's capital account. R में आएगा बच्चों सिक्सटी थाउजेंड और इसको जब फोर टू वन के रेशियो में बांटेंगे तो आएगा फोर्टी एट थाउजेंड और ट्वेल्व थाउजेंड। तो इस तरह से एडजस्टमेंट एंट्री बनाई जाएगी आर शेयर ऑफ goodwill के लिए। ठीक है बच्चों, तो goodwill निकाला कैसे वो भी आपको उम्मीद करता हूँ समझ में आ गया होगा। goodwill की एडजस्टमेंट एंट्री भी आपको समझ में आ गई होगी बच्चों आसानी से। ठीक है, बिल्कुल रिटायरमेंट जैसी एडजस्टमेंट एंट्री है।
goodwill की। और गेनिंग रेशियो भी जो है मोस्ट ऑफ द क्वेश्चन में जब कोई इन्फॉर्मेशन नहीं दे रखी होती है तो गेनिंग रेशियो और नया रेशियो ऐसे ही निकाला जाता है। जो पार्टनर रिटायर हुआ उसके हिस्से को हटा दीजिए, जो बचता है वही रिमेनिंग पार्टनर्स का नया रेशियो और वही रिमेनिंग पार्टनर्स का गेनिंग रेशियो बन जाता है। ठीक है बच्चों, आ, वैसे ये है question number 7 of the book T S Grewal, chapter का नाम है death of a partner, और जो एडिशन मेरे पास बुक का है बच्चों दैट इज 2023, ये उसके पेज नंबर 6.30 पे गिवन है ये question, and it's a very good question बच्चों।